Good morning friends, अभी बज रहे हैं 6, मेरी आँख खुल गई है तो मैंने सोचा कि आपको ये नज़ारा दिखा देता हूँ। तो फ़िलहाल हम इस वाले रूम में रुके हुए थे। खाना खाने हम वहाँ पे गए थे, वो जो दिख रहा है सामने, वहाँ पे कार पार्क है। उस तरफ हरिद्वार, इस तरफ ऋषिकेश, देहरादून। गाय वहाँ पे घास का चर रही है। और इस तरफ से ये पूरा नज़ारा नीलकंठ के पहाड़ों का, ये सामने मणिकूट पर्वत और उसके बीच में किस तरह से फोग है पूरे में। वाह, अमेजिंग। इस तरफ से सनराइज़ होगा। चलिए थोड़ा सा और आगे चलता हूँ, हल्का सा गेट बंद कर देता हूँ। आशीष अभी सो ही रहा है, वहाँ पे जाके देखता हूँ। ये देखिए, कल रात मैं इधर ही आया था, प्रेम जी इधर ही आए थे, तो उस टेरेस से सिग्नल आते हैं और बात हुई थी फ़ोन पे। दूर से दूर तक पहाड़ों की एक लेयर है। ये सामने पूरा मणिकूट पर्वत, इसी में नीलकंठ टेम्पल और इसी के उस तरफ हम रहते हैं। इसी के उस तरफ गंगा जी बह रही है और इसी के उस तरफ भूतनाथ टेम्पल, और सबसे ज़्यादा जानवर इस पहाड़ पर हैं। ये रोड आगे जा रही है काफ़ी, और काफ़ी गांव है इस पर, लेकिन देखो कितनी सुनसान है, कोई आदमी नहीं दिख रहा अभी, कोई नहीं चल रहा। छोटे मोटे कीड़े मकोड़े बोल रहे हैं। और ये पूरा जंगल कासल, राजाजी जंगल कासल, एक इस तरह से मतलब छोटे छोटे कॉटेज बने हुए हैं। हम इसमें रुके थे, इसके उस तरफ भी है, फिर उधर भी है, फिर जैसे कि एक ये हो गया यहाँ पे, फिर उधर है मेरे ख्याल से 3-4, फिर 2 उधर हैं। अभी मेरे को समझना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, बात करूँगा इनसे यहाँ पे कितने रूम्स हैं। ये जो पूरा लैंड है ये हाई बैंक पर है और यहाँ से पूरा 180 डिग्री का व्यू आता है, क्योंकि उस तरफ का तो व्यू आता नहीं है, पता नहीं उस पहाड़ पर चढ़ के आ जाएगा क्या, लेकिन फिलहाल इस तरफ से तो पूरा व्यू आता है, पूरा ऐसे 180 डिग्री। और जब ये रिजॉर्ट बना था तो बहुत मेहनत लगी थी, पानी नहीं तो इन्होंने बहुत बोरिंग वगैरह करवाया, तब जाके पानी बहुत मुश्किल से यहाँ पे निकला।
और देखो जेन सेट वगैरह सब रखा हुआ है। काफ़ी ज़्यादा इन्होंने मेहनत करी है इसको बनाने में। एक यहाँ पे V9 resort है, उन्होंने पहले लीज पे लिया था ये, तो इस राजाजी जंगल कासल के सामने V9 Rajaji jungle castle लगवा दिया था। लेकिन अभी इस रिजॉर्ट की ये कंडीशन है कि यहाँ पे कोई चलाने वाला जो ओनर है वो बड़ी मुश्किल से इसको चला रहे हैं। और राजाजी जंगल कासल का देखो ये जो पेंट है वो भी मिट गया है, उस पर भी ध्यान नहीं है। कोई यहाँ से जाता है तो उसको ये भी नहीं पता चलता कि ये कौन सा रिजॉर्ट है, कौन सा नंबर है। ऑनलाइन भी मैंने इसका नंबर कल ढूंढने की कोशिश करी, बहुत मुश्किल से मिला, कहीं ना कहीं से बहुत मुश्किल से। वो तो मैं था, मैंने निकाल लिया, वरना नॉर्मल आदमी नंबर नहीं निकाल सकता <laughs> इस रिजॉर्ट का, तो दिक्कत होती है। अगर आपको इसको बुक करना है तो डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मैं लिंक डाल दूंगा, और वहाँ पे गोआईबीबो का या मेक माई ट्रिप का कहीं से लिंक डाल दूंगा, उस पर आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आप इसको बुक कर पाएंगे। अगर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं डालता हूँ समझ लेना कि बुकिंग नहीं हो रही है। चलो वापस रूम में चलते हैं। हमारा रूम की अच्छी बात यह थी कि यहाँ से पूरा व्यू आ रहा था। वो देखो धीरे धीरे धूप आ रही है, सामने बादलों पे पीली पीली टकरा रही है। Let's check कि पानी आया है नहीं। कल से ऐसा ही पानी आ रहा है, पता नहीं नहाएंगे कैसे। अभी थोड़ी देर पहले मैंने 6 बजे का सीन दिखाया था और ठीक 45 मिनट बाद का सीन देख लीजिए। धूप आ चुकी है इस पहाड़ पे भी और इस पूरे पहाड़ पे मणिकूट पे भी धूप आ चुकी है। बल्कि ये जो फॉग था नीचे वैली में और उस तरफ पहाड़ों पे वो झुका तो बना हुआ है, लेकिन पूरे में धूप आ चुकी है। कितना अच्छा लग रहा है। और उधर सामने Rishikesh Haridwar, इस वाले पहाड़ पे भी थोड़ी थोड़ी नम नम धूप आ चुकी है। यहाँ पे चिड़ियाएँ काफ़ी हैं। ये जो फॉग है अब लेफ्ट को मूव कर रहा है और देखो किस तरह से पहाड़ के ऊपर से ऐसे क्लियरली बहुत तेज़ी से मूव करता हुआ मैं देख सकता हूँ। और ये नीचे जो नदी दिख रही है यही नदी है जो विंध्यवासिनी की तरफ जा रही है, वाइल्ड ब्रूक और जंगली रिजॉर्ट की तरफ जा रही है। कल हम इसी नदी पे 5-6 किलोमीटर चले और फाइनली हम जाके लास्ट में जाके स्टक हो गए, क्योंकि नदी में अभी भी काफ़ी पानी है, हो सकता है एक हफ्ते बाद कम हो जाए। मोबाइल सिग्नल वगैरह यहाँ पर आते रहते हैं जाते रहते हैं। सुपर्ब सुपर्ब, मज़ा आ गया। तो कल रात हम इस कॉटेज में रुके हुए हैं। तो सोच रहा हूँ अभी आशीष तो सो रहा है, मैं भी सोच रहा हूँ कि 1 घंटा और सो जाऊँ, पर <laughs> मुझे नींद नहीं आ रही, पता नहीं क्यों। मुझे मतलब कहीं भी जाता हूँ तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहता है रिकॉर्डिंग करने का, ऐसा लगता है कि ये सारी चीज़ें मिस कर दूँगा। देखो किस तरह से झिंगुर कीड़े मकोड़े बोल रहे हैं, उधर चिड़िया बैठी हैं, चिड़िया बोल रही हैं अलग अलग तरह की। एक घंटा सोने के बाद दोबारा से उठ चुका हूँ। अभी बज रहे हैं 8:08 और आशीष भी उठ चुका है, ये भी अपना रेडी है। बस अब जा रहे हैं हम नाश्ता करने। और इस तरह का व्यू है फ़िलहाल, काफ़ी तेज़ धूप हो गई है, हर जगह ही धूप आ चुकी है। जो व्यू था वो भी और क्लियर हो गया है एज मॉर्निंग के कंपैरिजन में। अभी देखते हैं, इनको बोलते हैं पराठे वगैरह बना दो। जो कुछ पार्टी आई हुई है, प्रॉपर्टी विजिट करी थी जो रात को आए थे, तो वो प्रॉपर्टी देख रही है और इनको बोल रहे हैं कि प्रॉपर्टी दिखा दो कहाँ से कहाँ तक है।
जो हमारे कॉटेज के सामने सीढ़ियाँ है ना, सबसे खतरनाक है। मतलब ये तो सीधी भी है, लेकिन ये टेढ़ी है, यहाँ पे गिरने का चांसेस रहता है और बोलते बोलते गिरता जरूर है आदमी। <laughs> तो खैर बारिश कम हो गई है,
हाथी का गोबर,
हाथी का नहीं गाय का, बच कर रहना सब। यहाँ पे पूरी रात एक गाय बैठी रही, हाँ, तो इसलिए मैं डर नहीं था कि लेपर्ड आएगा तो सबसे पहले उसको ही खाने वाला है। <laughs> हो जाता है, ये नॉर्मल चीज़ है यहाँ पे कि गाय को लेपर्ड खा गया। हाँ तो भाई कल का दिन ना इस गाड़ी के लिए बहुत मतलब बैड डे था। मतलब इस गाड़ी ने अपनी लाइफ में इतना हार्ड दिन नहीं देखा था। कल बहुत ज़्यादा मतलब कांटे भी लगे, झाड़ियाँ भी लगी। तो अभी आशीष चेक कर रहा है कि कहीं से निशान वगैरह तो नहीं लगे।
देखना पूरा।
हाँ ये लगे तो हैं, लगे। और गाड़ी इतनी बार लगी नीचे से, वो बाद में पता चलेगा जब इसको गाड़ी को ऊपर उठवाया जाएगा। पर यह है कि इतना चलता है, मैं उत्तराखंड में रहता हूँ तो मेरे को आदत है इन सब चीज़ों की। तो <laughs> आशीष को लग रहा होगा अजीब सा कि यार क्या हाल हो गया मेरी गाड़ी का, चलो कोई बात नहीं, अब बाद में देखा जाएगा। तो आशीष को मिल गई एक बहुत अच्छी जगह, तो यहाँ पर बैठ के कह रहा है कि ब्रेकफास्ट करेंगे। कर पाएंगे इतनी धूप में?
अरे बिल्कुल आराम से यार, विटामिन डी मिलेगा सुबह सुबह।
<laughs> तो चलो देखता हूँ भैया को बोलता हूँ बाकी, और रिजॉर्ट के रूम भी देखने। प्रेम भाई मैंने कहा करवा दो नाश्ता, अभी नहीं हो पाएगा, अभी तो बहुत टाइम है, कह रहे थे सुबह जिस टाइम मांग लेना, 8:15 हो रहे हैं।
ब्रेड भी लेने की है अभी।
वो गया लड़का जो नेगी था, नेगी यहीं है, गया हुआ है यार।
ना, यही है।
चलो दिखा दो क्या क्या ऑप्शन है यार।
जो हो वो दे दो, चाय के साथ जो हो बिस्किट ही दे दो। चलो
भैया ने एक्चुअली आलू नहीं उबाले थे, रात बोल रहे थे कि पराठे बना देंगे आलू के, पर कोई बात नहीं, हमने बोला भैया सिंपल सादे पराठे बना दो चाय के साथ। अब सिंपल सादे पराठे खा के फिर निकलते हैं। यहाँ पर कॉटेज में दिखा, जो मैं इनकी किचन के सामने खड़ा हूँ और इसको बोलते हैं गज़ेबो, तो ये तो इन्होंने बंद किया हुआ है। और ये किचन है, ये थोड़ा मुड्डे वगैरह रखे हुए हैं बैठने के यहाँ पे, और बाकी दो कॉटेज वहाँ पर हैं और हम तो उस वाले में रुके थे। फिलहाल इस तरफ का एरिया ऐसा है और राइट साइड में ये है बने हुए हैं दो रूम, एक रूम दो रूम, और वहाँ पर बने हुए हैं, वो लेंटर डला हुआ है एक दो रूम, वहाँ पे भी रुकने के ऑप्शंस हैं। और फिर वो जहाँ पे वो स्विफ्ट खड़ी है उसके वहाँ पे फैमिली रुकी हुई है, वो बना हुआ है। तो अभी जैसे नाश्ता करके थोड़ा सा घूम लेता हूँ, दिखा देता हूँ इनके पास कितनी ज़मीन है भाई। ये पूरी ज़मीन है, यहाँ पे ज़मीन है, वहाँ पे शायद स्विमिंग पूल ना हो, जाके देखता हूँ वहाँ से कैसा व्यू आ रहा है। ये कुछ शायद इन्होंने वो रैकेट खेलने के लिए बनाया हुआ है, लेकिन अब सब अस्त व्यस्त हो रखा है, मतलब कुछ चीज़ चल नहीं रही है। एक तो कोरोना की वजह से, और ऊपर से जो ओनर है वो भी इसको शायद सेल करना चाह रहे हैं। तो इन्होंने देखो किस तरह से स्लाइडिंग बनाई हुई थी कि सब यहाँ से ऊपर जाएं उधर जीने से और ऐसे फिसल के आएँ और इसमें गिरे। तो ये है, ज़्यादा गहरा नहीं है, काफ़ी दिनों से पानी ऐसे ही पड़ा हुआ है, अब तक तो इसमें मछलियाँ आ गई होंगी। इधर से कैसा व्यू आ रहा है, इन्होंने पानी का काफ़ी ज़्यादा तगड़ा सिस्टम किया हुआ है। ये देखो कितने खतरनाक खतरनाक, ये पूरा प्रेशर से ये सब करना पड़ता है। जितने में लोगों के रिजॉर्ट बन जाते हैं उतने में तो यहाँ पे पानी पानी का सिस्टम है। कितना प्यारा पेड़, और यहाँ से भी ये नीचे जा रहा है, इधर भी काफ़ी पेड़ लगाए हुए हैं, नींबू लगे हुए हैं। और मुझे नदी की आवाज़ आ रही है, नदी और झरने की। ये नॉर्मल जंगल नहीं है दोस्तों, this is pure core forest of Rajaji National Park. सबसे ज़्यादा जानवर है यहाँ पे जिम कॉर्बेट ढिकाला के बाद।
मेरा मन था कि मैं इधर भी कहीं रुक जाऊं, पर कोई बात नहीं, इधर भी कुछ गेस्ट रुके हुए हैं। कभी भी मैं कहीं रिजॉर्ट में जाता हूँ तो मेरा मन करता है कि हर एक रूम में रुक के देखूँ एक एक बार। तो यहाँ से वो 3 है वहाँ पे, 1 2 3 जहाँ पे स्विफ्ट खड़ी है। साइड से अब क्लियर व्यू आया है। बाकी प्रेम जी से पूछ लेते हैं, इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि कितने रूम है, क्या हिसाब किताब है। काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे घूमने में, बहुत शांति है, चिड़ियाओं की आवाज़ आ रही है, कीड़े मकोड़ों की आवाज़ आ रही है। गाँव वाले बहुत कम चल रहे हैं, मतलब इस सड़क पर बहुत कम लोग चलते हैं, इक्का दुक्का, आधे घंटे में कोई आ गया, 20 मिनट में कोई आ गया। तो अभी प्रेम जी से बात हो रही थी, उन्होंने बताया कि यहाँ पे एक्चुअली 9 रूम है गेस्ट के लिए, 3 उसमें है लेंटर वाले में, 3 जहाँ पे शिफ्ट खड़ी है वहाँ पर हैं, 2 इधर हैं, 8 और एक वो है जिसमें हम रुके थे, बाकी एक इनका पर्सनल है जो ओनर है। और उस तरफ जो हरी चीन दिख रही है वहाँ पे लेबर रहती है, तो स्टाफ भी इधर ही रहता है। तो ये हिसाब है, टोटल 9 रूम है। और एक सबसे बड़ा रूम है उसमें 6 बेड है, वो डॉर्मेट्री टाइप बनाया हुआ है उन्होंने। और जीप का यहाँ पे ऐसा जो ट्रैकर यहाँ पे आ रहे हैं वो ऋषिकेश नगर पालिका से आते हैं, मतलब कोयल घाटी के पास से चलते हैं ट्रैकर। 11 बजे चलने स्टार्ट हो जाते हैं, इधर से भी और उधर से भी, फिर एक एक घंटे में चलते रहते हैं। तो आशीष तो बैठ गया अपना मुड्ढा धूप में लेके, इसको धूप में बैठना है, तो आज यहीं पे नाश्ता करेंगे हम। काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी शांत माहौल, अपनी फैमिली के साथ आ सकते हैं आप, आपके बच्चे वगैरह यहाँ खेल सकते हैं, फुटबॉल वगैरह लाइए, रैकेट लाइए, मतलब वो रख के लाइए, इनके पास है या नहीं है पता नहीं, तो ला सकते हैं वो सारी चीज़ें, क्योंकि मैंने आपको दे दिया है पूरा आइडिया यहाँ का, रिजॉर्ट का, जगह का। तो काफ़ी अच्छा लगने वाला है आपको, बहुत अच्छा लगने वाला है, बहुत शांति है। सुबह उठेंगे तो अलग माहौल, रात को अलग माहौल। और यहाँ से ग्लेशियर की रेंज दिख रही है बिल्कुल सफ़ेद। भाई मैंने अभी ध्यान से देखा, वो सामने <laughs> ग्लेशियर इधर भी दिख रहे हैं और इधर भी देखो कितना क्लियर दिख रहा है ग्लेशियर का व्यू। थोड़ा सा और जूम करके दिखाता हूँ, मेरा कैमरा ब्लर ना हो। ये देखो, ये दिख रहे हैं ग्लेशियर्स, ये देखिए यहाँ पे भी दिख रहे हैं और इस तरफ भी दिख रहे हैं, यानी कि हम हाइट पर हैं। कितना अच्छा लग रहा है। <laughs> चलो ये देखने को मिल गई, मैंने पहले ध्यान नहीं दिया, अभी ध्यान दिया मैंने। और इधर ग्लेशियर्स, ये पहाड़ और इधर ऋषिकेश, कितना अच्छा व्यू है। सीटी किसमें लग रही है भैया? आलू उबाल रहे हो?
हाँ
कल तो कहते उठ जाते हैं हम बहुत जल्दी।
मैं ना उल्टा जाते हैं बस, मैंने कहा और भी पूछना था ना जो ये और आदमी आए हुए।
<laughs> अच्छा अच्छा, ये कितने लोग आए हैं? इतने सारे तो चले गए, 7 आदमी।
ये 7 आदमी हैं, जमीन देखने गए ऊपर मैनेजर।
कुछ साहब की ज़मीन देने देखने गए ना, ऊपर भी है।
हाँ मैनेजर ले गए साथ। हाँ ऊपर सामने टॉप में और तो पहले तरफ भी है।
अच्छा टॉप पे वो जो वो दिख रहे हैं, अच्छा उधर भी है, और ये वाली भी है।
हाँ जी। हाँ
इसका भी सौदा करना है, इसको भी देखना है, ये उसी को देखना आए होंगे वो टोटल।
सब टोटल।
अरे वाह। हेलो फ्रेंड्स, तो 9:15 हो गए हैं और अब हम यहाँ से चेकआउट कर रहे हैं। अब निकलते हैं नीचे की तरफ। काफ़ी अच्छा स्टे रहा है यहाँ पे, मज़ा आ गया। राजा जंगल कासल में काफ़ी दिनों से कि यहाँ रुकना है रुकना है रुकना है, और फाइनली यहाँ पे रुकने का मौका मिला आशीष की वजह से, क्योंकि इसको यहाँ पे आना था। <laughs> तो कैसा रहा?
नहीं आप बहुत बढ़िया था, रियली वेरी नाइस प्रॉपर्टी, रुक के मज़ा आया, मतलब far better than our expectation.
अच्छा,
मेरे को लगा था कोई छोटा मोटा वैसे रिजॉर्ट होगा, बट बहुत ही अच्छी property, rooms was very clean, मज़ा आ गया भाई। और all credit goes to you भाई, thank you so much यहाँ पे लाने के लिए।
<laughs> अरे कुछ नहीं, बढ़िया है। फिर दोबारा से आएंगे, दोबारा से और ऑफ रोडिंग करेंगे, अभी कॉर्बेट में भी जाएंगे। फिलहाल अभी rajaji national park को हमने साइड से थोड़ा सा एक्सप्लोर किया है। अभी निकलते हैं नीचे की तरफ, देखते हैं क्या प्लान है। कुछ फैमिली आ गई है इस रेड कार में आई है शायद, है ना, छत पर खड़े होकर पूरा एंजॉय कर रहे हैं पूरा व्यू को। व्यू ही ऐसा है भाई, हर कोई एंजॉय करना चाहता है। तो निकलते हैं अपनी XUV 300 में, जिसमें कि मेरठ का नंबर है UP 15। Let's go. बहुत अच्छा परफॉर्म किया इसने। कल हमने गोप्रो यहाँ पे लगा लिया था तो उसका काफ़ी हमने टाइम लैप्स बनाया। Bye bye to jungle castle, Rajaji jungle castle. तो सॉरी ये वाला अभी मैं दिखा नहीं पाया, अभी टाइम नहीं था। और बाद में इसको इसके रूम्स वगैरह, बाकी जैसा मेरा रूम था वो तो देख लिया, सब इसी तरह के रूम्स है। बाकी दोबारा से आऊँगा तो और भी डिटेल में दिखा दूँगा। काफ़ी फैमिली आई हुई है यहाँ पे। तो जब हम यहाँ से निकलते हैं तो इस तरह से रोड घूमती है। ये देखो पूरा rajaji national park, पूरा एरिया, और बिल्कुल क्लियर व्यू आता है इस तरफ से। फिर इस तरफ के पहाड़ों का आ जाता है व्यू। यहाँ से भी अभी मुझे क्लियरली ग्लेशियर दिख रहे हैं इस जगह से, पर मुझे लग रहा है थोड़ा सा और नीचे जाते ही, इससे नीचे वाली रोड पे जाते ही ये जो टॉप दिख रहा है ग्लेशियर का, ये भी दिखना बंद हो जाएगा।
तो रोक लेंगे
आम के पेड़ की कितनी घनी छां, गांव का माहौल, पहाड़, शांति, पीस ऑफ माइंड, वाह गजब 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 गजब, बेहतरीन।
भाई, झंडे लगा रखे हैं बिल्कुल जो है रोड मेरे साथ में भाई साहब बैठोगे तो
<laughs>
ये देखिए भाई पूरा आपको। चल भाई गिरवा मत देना यार तू मेरी।
<laughs> तो हम ना थोड़ी देर के लिए जंगल में रुक रहे हैं और थोड़ा महसूस कर रहे हैं जंगल को कैसा है। काफ़ी चिड़िया बोल रही हैं। हालांकि कार से उतरने से पहले मैंने 2 मिनट ऑब्जर्व किया कि कहीं यहाँ पे झाड़ियों में कोई लेपर्ड वगैरह तो नहीं है, टाइगर तो नहीं है। हाथी तो खैर मूवमेंट करता रहता है, दिख जाता है, पेड़ पत्ते तोड़ता रहता है। यहाँ पर रुकने में इतना मज़ा आ रहा है ना <laughs> जो पेड़ों से छन के जो धूप आ रही है इस टाइम जंगल में, मॉर्निंग की धूप, और धीरे धीरे एक एक पत्ता टूट के गिर रहा है, तितलियाँ उड़ रही हैं जो कि धूप में अच्छी लग रही हैं उड़ती हुई। आशीष को बहुत डर लग रहा है <laughs> हालांकि ये नॉर्मल है क्योंकि ये पहली बार इधर जंगल में आ रहा है। कोई बात नहीं, आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ। मैं बड़ी मुश्किल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, आशीष मुझे अलाउ भी नहीं कर रहा था उतरने के लिए। <laughs> और मुझे बहुत अच्छी लग रही है यार यहाँ की जंगल की फील। चलो पीछे से भी शायद कोई कार आ रही है, उससे पहले निकलते हैं यहाँ से।
आजा भाई आजा, जल्दी जल्दी। और इनका चेक पोस्ट जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट।
भाई कल से बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया गाड़ी को, कम से कम 20-25 बार गाड़ी लग चुकी है, हल्की तरह से भी लगी है, कोई कैडी तरह से भी लगी है। तो आशीष ना यहाँ थोड़ा सा इसके बजरी के ऊपर चढ़ा के गाड़ी को देख रहा था कि गैप मिल जाए थोड़ा देखने का, तो एक तार लटका हुआ था, तो इसने फ़िलहाल तो ठीक कर दिया है, और बाकी तो सर्विस सेंटर पे जाके मालूम चलेगा। तो भैया से पूछ रहा था हाथी वगैरह की मूवमेंट, तो भैया कह रहे हैं कि सर्दियों में बहुत आते हैं, जब गेहूँ तैयार हो जाते हैं ना उसको तबाह करने आते हैं, और मतलब दिसंबर जनवरी फरवरी में ज़्यादा आते हैं। तो ये यहाँ पे अभी जैसे टाइगर भी छोड़े हुए हैं ना इन्होंने,
हाँ इधर सांप दिखते हैं बस।
इधर साफ दिखते हैं ना, उधर इधर घूमते हुए थोड़ा सा इधर से कभी कभी तो इधर तक आ जाते
हाँ
भैया कितना खतरनाक है जंगल वैसे ये अंदर,
होंगे।
अंदर तो बहुत खतरनाक है।
बहुत खतरनाक है। हमें तो एक जगह रोका था हमने, थोड़ा डर लगा था, है अंदर शेर वगैरह कोई चीता वगैरह।
वहाँ है सारा कुछ मिलेंगे गर्मियों में देखना।
हाँ <laughs> नहीं टाइगर तो कॉर्बेट से लाके टाइगर तो छोड़े हैं, गंगा के उस तरफ तो छोड़े हैं, इधर भी 2-3 छोड़े हैं ना,
हाँ हाँ वो पता क्या है, अब गर्मी झाड़ी में अब दिखते नहीं है,
ये थोड़ा सा डेयरिंग ट्रिप थी हमारी,
दिखते नहीं है।
झाड़ी के
I guess guys आपको
हाँ हाँ
अंदर रहते हैं बरसात में जंगल ज्यादा है,
पसंद आया होगा देखने में।
ज़्यादा जंगल है यहाँ।
वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं because इसके बाद में
अब जब जंगल सूखेगा तो यहाँ सारे
हाँ
और कुछ है नहीं बाकी करने के लिए।
सामने ही दिखते हैं हाथी, जितने मर्जी देख लो।
अगर देखते हैं इसके बाद अगर कुछ
जितने मर्जी देख लो। <laughs> और लेपर्ड तेंदुआ तो दिख ही जाता होगा आपको नॉर्मली रात रात को।
हाँ यहाँ सामने वो तो जानवरों के पीछे तो ऐसे पड़ता है कि
अच्छा आपकी गाय वगैरह के पीछे ना।
<laughs> हम किमसार में गए तो उन्होंने बोला जो शेर है ना, शेर की आवाज़ तो सुनी है उन्होंने, देखा तो है नहीं, लेपर्ड तो दिखते रहते हैं और हाथी मंदिर तक चले जाते हैं ऊपर तक।
आप कहाँ दिखेगा शेर जंगल में जैसे,
हाँ बहुत ज़्यादा घना है ना।
तो वो तो कभी कभी बस
अब तो बारिश बंद हो जाएगी ना एक दो हफ्ते में, फिर अक्टूबर में।
अब तो जब ये जंगल
हाँ
गर्मियों में जैसे पानी का वो नहीं रहता ना, तब बहुत आते हैं।
हाँ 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 हाँ, तब बहुत आते हैं। मतलब अभी तो जंगल में भी पानी है, झरने हैं, जब बिल्कुल कम हो जाएगा तब इधर की तरफ उतरेंगे। <laughs>
हाँ, तब यहाँ बहुत रहते हैं।
हाँ
यहाँ तो शाम को ना, शाम को 4 बजे यहाँ खड़े होकर लोग ऐसे देखते हैं कि
हाँ, अच्छा, अरे वाह, ये ग्रास में भी पूरा इधर से दिखते होंगे।
हाँ, वो उधर से सारा भरा रहता है। यहाँ पे ग्राउंड है ना, वो खाली हो जाता है।
अरे वाह, अरे वाह, अच्छा अच्छा, खाली हो जाता है। कब की बात है वो, दिसंबर में, जनवरी में? चलो जब ही आऊँगा ना मैं। तो हम थोड़ा जंगल में जाने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पे आज से पहले कोई नहीं गया। हम थोड़ा इस जंगल में चले गए थे 200-300 मीटर अंदर। तो जैसे ही हम जंगल में गए, हमने गाड़ी रोकी, शांत रहे, तो काफ़ी सारे मोर एक्टिव हो गए आसपास दिखने लगे। मोरों को लगा कि यहाँ पे कोई नहीं है, तो हमने, मेरे तो खैर मोबाइल में नहीं कैप्चर हो पाया, आशीष ने कैप्चर कर लिया उस मोर को। वापिस हम आ गए कोडिया गाँव में। तो हम यहाँ से आगे जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन काफ़ी ख़तरनाक रास्ता है, काफ़ी ख़तरनाक रास्ता है और बिल्कुल नीचे जा रही है रोड। और वैसे भी कार ना यहाँ पे पीछे की तरफ बहुत ज़्यादा अड़ गई है, तो हमने डिसाइड किया कि यहाँ से भी वापस कर लेते हैं। हम अलग अलग गलियों में घुस रहे हैं लेकिन वापस ले रहे हैं। So guys back to Kodiya गाँव। और यहाँ पे जहाँ पे मैंने मोहन रावत जी के घर यहाँ पे बाइक पार्क की थी, तो अब बाइक पिक करता हूँ। आशीष का भी मूड बन गया है, अब ये मेरठ निकल रहा है और मैं निकलता हूँ वापस अपने योगापीठ जयंत भाई के पास। तो मुझे यहाँ से जाने में 40 मिनट लगेंगे और सीधा पहुँचते हैं अपने रूम पे। ठीक है, तो हम कोडिया गांव में पहुंच गए हैं और लास्ट टाइम बस कुछ खा लेते हैं थोड़ा सा, मतलब यहाँ पे आशीष के साथ। और आशीष ने अपनी कार की हुई है यहाँ पे पार्क, बिल्कुल कैनाल रोड, कैनाल गंगा के पास। और कितना अच्छा मौसम है कि रिवर थोड़ा सा साफ़ होने लगी है, मुझे क्लियरली दिख रहा है। उस उतनी ज़्यादा मटमैली नहीं है जितनी मानसून में लगती है। अब थोड़ा बहुत कम बारिश है तो देखो थोड़ा सा वाइट भी दिख रहा है पानी। और यहाँ पर ही एक रिजॉर्ट और है, the Neeraj forest resort, इसको भी कभी देखेंगे, सुनने में आएगा तो थोड़ा ठीक है ये रिजॉर्ट। और ये जो पुल आता है यहाँ से ना, इस गंगा के इस तरफ हो जाती है गाड़ियाँ, और इसके सामने से कोडिया गाँव से इधर ऊपर जाते हैं। चलो कुछ खाते हैं। क्या क्या है भैया के पास ऑप्शन, क्या क्या है भैया खाने का?
खाने में भैया चाउमीन मैगी अच्छा है।
चाउमीन, मैगी और चाय। यहाँ पर एक मिला है प्यारा सा डॉगी, प्यारा सा क्यूटी डॉगी, और ये यहाँ पे घूम रहा है। मैंने इसको एक बार बुलाया और एक बार मैं आ गया। छोटू तेरा इंटरव्यू ले रहा हूँ, तो इधर आ, इधर आ।
तो यहाँ पर बन गई अपनी मैगी और चाउमीन। आशीष ने बनवाई है मैगी, मैंने कहा भाई मैगी तो मैं आजकल पता नहीं मन से उतरी हुई है तो चाउमीन ही खा लेते हैं। कैनाल पार करके थोड़ा सा गंगा की तरफ आ गए, यहाँ से गंगा का व्यू आ रहा है, सोचा गंगा का व्यू भी दिखा दूँ। तो
ओहो ग्रेट यार।
यहाँ पे नॉर्मली रात को सफारी करवाते हैं लोग, मतलब अंधेरे में आते हैं सफारी करने, हाथी वगैरह दिख जाते हैं सर्दियों में, फ़िलहाल तो नहीं है यहाँ पे। पर ये देखो कितनी चौड़ी है रिवर गंगा, कितनी चौड़ी है। उस तरफ रायवाला Rishikesh वगैरह दिख रहा है, और ये देखो कितना पानी आ रहा है। Can you imagine कि इतनी बड़ी भी रिवर गंगा हो सकती है, कितना पानी समाया, एक समुंदर की तरह लग रहा है ये। यहाँ से भी कितना दूर से दूर तक देख सकते हैं आप। ठीक है आशीष, ओके, मिलते हैं फिर, है ना?
चल भाई ओके, ध्यान रख भाई अपना या।
हाँ हाँ, ओके बाय बाय।
चल भाई टेक केयर।
तो अभी मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा, बाइक और कार वाले यहाँ से क्रॉस करते हैं सब। कभी कभी बारिश हो जाती है तो बहुत मुश्किल हो जाती है यहाँ से क्रॉस करना। <laughs> लोग मज़े लेते हैं यहाँ पे, जैसे उनको देखो स्विफ्ट से उतर के कैसे नंगे पैर घूम रहे हैं। काफ़ी कर भी बहुत सारी गाड़ियाँ रुकी हुई थी यहाँ पे। अब देखो उनको देख के ये भी उतर गए, ये भी नंगे पैर घूम रहे हैं। पता नहीं क्या शौक है यहाँ पे लोगों को, <laughs> जैसे कुछ देखा ही ना हो। खैर चलो कोई बात नहीं, इसको पार करते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ, कोई कार आएगी तो वो क्रॉस करेगी तो, या बाइक वाला। वो तो दारू पी रहे हैं स्कॉर्पियो वाले, ग्लास हाथ में है और घूम रहे हैं। बस यही चलता रहता है 90%, क्योंकि मैं वहाँ पे कैमरा ऑन नहीं कर पाऊँगा। ये वाली कार देखो, ये जा रही है, ईजिली क्रॉस कर गई। कुछ लोग इस तरफ से जाते हैं, कुछ लोग इस तरफ से आते हैं घूम के। कुछ लोग डरते हैं जब अकेले होते हैं, कुछ लोग एक को देख के तीन तीन पीछे निकल जाते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं होती लोगों को। तो ये वैगनार वाला आया है। तो मैं आपको बता दूं, ये वही वाली नदी है जो विंध्यवासिनी से आ रही है, ये वही वाली नदी है जिसमें हम कल ऑफ रोडिंग कर रहे थे, ये वही वाली नदी है जिसमें हम कल लास्ट में जाके स्टक हो गए थे और हमने डिसाइड किया कि हम इसको पार नहीं करेंगे और रिटर्न हो जाएंगे। तो देखो ये डर गया यहाँ पे, सोच रहा है कि काफ़ी गहरी हो सकती है, वेट कर रहा है किसी और के आने का। और इस तरह से डरना नहीं चाहिए, वरना देखो गाड़ी रुक गई इसकी, फिर स्किड करती है अगर पत्थर होते हैं तो। और ये विंध्यवासिनी और ये पूरा rajaji national park की मणिकूट पर्वत। अभी इसी ईस्टर्न कैनाल गंगा के किनारे किनारे मेरे को जाना है उस तरफ, और फाइनली इसने क्रॉस किया।
तो यह है वन विश्राम भवन, Kunnao Gohri range, Rajaji tiger reserve. ये राजाजी टाइगर रिजर्व का एक फॉरेस्ट रेस्ट हाउस है जो कि बिल्कुल बैराज के पास है। जो बैराज से नीलकंठ रोड जा रही है, मतलब परमार्थ निकेतन के बैक साइड से जो रोड निकलती है ये उस पर है। सामने लिखा है rajaji tiger reserve one गृह कुन्नाव।